Hello guys, welcome back to my YouTube channel SKM study a way of success. मैं हूं आपका एजुकेटर शिवम मिश्रा और यहां पर क्लास टेंथ साइंस बोले तो क्लास टेंथ बायोलॉजी का जो पहला अध्याय है, क्योंकि कुछ बच्चे कमेंट किए थे कि सर अगर आप चैप्टर वाइज दे देना तो मज़ा आ जाए, तो मैंने सोचा ठीक है क्यों ना मैं चैप्टर वाइज ही आपको प्रोवाइड करना शुरू करूं। देखिए जैव प्रक्रम में यहाँ पे आपको चार वीडियो देखने को मिलेंगे। आप कहेंगे सर ये चार वीडियो कैसे देखने मिलेंगे प्रश्न उत्तर के, तो चार वीडियो इस प्रकार से मिलेंगे। सबसे पहले वीडियो में आपका रहेगा ऑब्जेक्टिव। क्या रहेगा? ऑब्जेक्टिव। जितने भी बहुविकल्पी हैं उसको करा देंगे। फिर दूसरे में जो रहेगा वो आपका अति लघुत्तरीय, अति लघु उत्तरीय प्रश्न रहेंगे। और जो तीसरे वीडियो में आपको मिलेगा वो आपके लघु उत्तरीय रहेंगे। क्या रहेंगे? लघु उत्तरीय प्रश्न रहने वाले हैं। और जो चौथा आपका प्रश्न आएगा वो आपका क्या रहेगा? दीर्घ उत्तरीय, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न आपको मिलेंगे। तो पूरा आपको चार आपको जैव प्रक्रम में लाइफ प्रोसेस जो है आपका कक्षा दसवीं जीव विज्ञान का पहला अध्याय है, यानी बोले तो ऐसे देखा जाए तो ये आपका आई थिंक छठवां अध्याय है साइंस का, ठीक है ना। तो पहला ऑब्जेक्टिव, और हाँ मैं एक ही वीडियो में आपका पूरा ऑब्जेक्टिव पढ़ा दूंगा। आप कहेंगे सर ये देखिए पूरा ढेर सारा है, ऐसा नहीं है। अब इसका जो पीडीएफ कहेंगे सर इसका मैं पीडीएफ अगर मिल जाए तो और मजा आ जाए, तो आंसर तो मैं इस वीडियो में आपको दे दूंगा। आंसर जो है आपको इस वीडियो में मिल जाएगा, इस वीडियो को देखेंगे तो पूरा आंसर मिल जाएगा। लेकिन इसका जो पीडीएफ है वो मैं अपने Telegram channel SKM study, SKM study पर सेंड कर दिया हूं, जाके वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram, Telegram SKM study पे इसका पीडीएफ मिल जाएगा। अब कहेंगे सर SKM study का लिंक किधर मिलेगा टेलीग्राम तक, भैया उसका भी मैंने डिस्क्रिप्शन में, जो डिस्क्रिप्शन है उसमें आपको डाल दिया है ना, डिस्क्रिप्शन जो नीचे वही है, क्लिक करेंगे खुल जाएगा, तो वहां पे इसका पीडीएफ मिल जाएगा। वीडियो में इसका आंसर है पूरा तीस का, और आपको चार वीडियो का सीरीज मिलेगा, ऑब्जेक्टिव, अति लघु उत्तरी, लघु उत्तरी और दीर्घ उत्तरी। और हाँ एक वीडियो में पूरा आपका रहेगा, और फिर चारों को हम मिला के एक प्यारा सा पूरा पूरा आपको एक वीडियो क्रिएट कर देंगे, जिसमें आपका ऑब्जेक्टिव भी क्लियर हो जाएगा, अति लघु उत्तरी भी क्लियर हो जाएगा, लघु उत्तरी भी और दीर्घ उत्तरी, यानी कि चारों फिर एक ही वीडियो में आ जाएंगे। तो पहले इसको कर लेंगे हम लोग, जितने महत्वपूर्ण रहेंगे, फिर चारों को मिला के एक वीडियो आपको हम क्रिएट कर देंगे, ठीक है ना। चलिए तो सबसे पहला प्रश्न है यहाँ पे देखेंगे, प्रश्न क्या है।
प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में ऑक्सीजन गैस किसमें से निकलती है? जब प्रकाश संश्लेषण की क्रिया हो, होती है तो उसमें ऑक्सीजन गैस निकलती है। ऑक्सीजन गैस मतलब O2, ये किधर से निकलती है? कार्बन डाइऑक्साइड से निकलती है, जल से निकलती है, वायु से निकलती है, या फिर इसमें से कोई नहीं। तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में जो ऑक्सीजन गैस निकलती है वो हमेशा और हमेशा जल से निकलती है। जल से क्या निकलती है? यह हमारा ऑक्सीजन गैस। जल से क्या निकलती है? ऑक्सीजन गैस। किस क्रिया में? प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में। और जो यहाँ पे हम प्रश्न आपको दे रहे हैं, ये सभी प्रश्न आपके हर साल आए हुए प्रश्न हैं, हर साल आए हुए प्रश्न हैं। उन्हीं प्रश्नों को केवल हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। दूसरा प्रश्न है यहाँ पे, दूसरा प्रश्न क्या है? क्लोरोप्लास्ट के ग्रेना से बनते हैं। जो क्लोरोप्लास्ट होता है उसके ग्रेना से क्या बनते हैं? एटीपी तथा NAD dot two H, ATP तथा ग्लूकोज, एटीपी तथा NADP dot two H, या इनमें से कोई नहीं। तो क्लोरोप्लास्ट के ग्रेना में बनते हैं, क्लोरोप्लास्ट के ग्रेना में क्या बनते हैं? जल्दी से इसका आंसर आप लोग दीजिए। तो वो बनता है आपका एटीपी तथा NAD dot two H. क्या ये बनता है? बिल्कुल नहीं, ये गलत है। बल्कि आंसर क्या होगा? एटीपी तथा NADP two H dot two H, NADP dot two H. यहाँ पे पी है क्या? नहीं। तो यहाँ ध्यान देना कि जिसमें पी रहेगा एटीपी तथा NADP dot two H जो होता है क्लोरोप्लास्ट के ग्रेना में बनती है। अगला यहाँ पे तीसरा प्रश्न है। प्रश्न क्या है? हरित लवक के स्ट्रोमा में निम्न में से कौन सी क्रिया होती है? प्रकाश की क्रिया होती है या अप्रकाश की क्रिया होती है ये, या प्रकाश की अभिक्रिया तथा अप्रकाश की अभिक्रिया, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो हरित लवक के स्ट्रोमा में कौन सी क्रिया होती है? वह होती है आपकी अप्रकाशीय अभिक्रिया। अप्रकाशीय अभिक्रिया किसमें होती है? तो हरित लवक के स्ट्रोमा में कौन सी क्रिया होती है? अप्रकाशीय अभिक्रिया होती है। अगला यहाँ पे चौथा प्रश्न है, क्या है? पादपों में वायु प्रदूषण कम करने वाली प्रक्रिया कौन सी है? जो पादपों में वायु प्रदूषण को कम करती है वो कौन सी प्रक्रिया द्वारा कम होती है? श्वसन, प्रकाश संश्लेषण, वाष्प उत्सर्जन या प्रोटीन संश्लेषण।
तो पादपों में पादपों में वायु प्रदूषण कम करने की जो प्रक्रिया होती है वो होती है प्रकाश संश्लेषण। जो प्रकाश संश्लेषण होती है यह पादपों में वायु प्रदूषण को कम करने वाली प्रक्रिया है। कौन सी है? वायु प्रदूषण। काफी इंपॉर्टेंट है, ये देखेंगे तो ये सन 2013 में, सन 2014 में, सन 2018 में बना हुआ प्रश्न है। पांचवा प्रश्न क्या है? पांचवा प्रश्न है, स्वपोषी पोषण के लिए क्या आवश्यक है? जो स्वपोषी पोषण के लिए क्या आवश्यक होता है? कार्बन डाइऑक्साइड या जल, क्लोरोफिल, सूर्य का प्रकाश या फिर इनमें से सभी। तो स्वपोषी पोषण के लिए जो आवश्यक होता है वो कार्बन डाइऑक्साइड भी आवश्यक होता है, क्लोरोफिल भी आवश्यक होता है, सूर्य का प्रकाश भी आवश्यक होता है। तो स्वपोषी पोषण के लिए क्या आवश्यक होता है? इनमें से सभी ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका? राइट आंसर हो जाएगा। इसमें सभी क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। बार बार ये प्रश्न आए हुए हैं, उन्हीं प्रश्नों को मैं उठाया हूं यहाँ पे। छठा प्रश्न है, आहार नाल की सी के आकार की संरचना होती है। जो आहार नाल की सी के आकार की संरचना किसकी होती है? आमाशय की, ग्रहणी की, ग्रसनी की या इनमें से कोई नहीं। तो आहार नाल की सी के आकार की जो संरचना होती है वह मेरे प्यारे बच्चों होती है ग्रहणी की। ग्रहणी की क्या होती है? यह आहार नाल के सी आकार की संरचना होती है। किसकी होती है? ग्रहणी की होती है। किसकी होती है? ग्रहणी की होती है, याद रखना। सातवां यहाँ पे प्रश्न है, प्रश्न क्या है? मनुष्य में लाल ग्रंथियों की संख्या कितनी होती है? जो मनुष्य होता है, मनुष्य में भैया दो होते हैं। अगर मनुष्य की बात करें तो मनुष्य दो होते हैं, कौन से? पहले नर, दूसरा मादा, और वो भी होते हैं जो नर मादा दोनों होते हैं, ठीक है ना। तो इसमें चार ऑप्शन है, दो होती है लाल ग्रंथियों की संख्या, या तीन होती है, या चार होती है, या फिर पांच होती है। तो मनुष्य में लार ग्रंथियों की संख्या कितनी होती है? तो जो मनुष्यों में ला लार ग्रंथियों की संख्या होती है मेरे प्यारे बच्चों, वो कुल मिला के होती है कितनी? तीन होती है। मनुष्य में लार ग्रंथियों की संख्या कितनी होती है? तीन होती है। आठवां प्रश्न है यहाँ पे, प्रश्न क्या है? निम्नलिखित में से कृमि रूप परिसेकिका का भाग है। निम्नलिखित में से कृमि रूप परिसेकिका का भाग कौन सा होता है? छोटी आंत, अग्नाशय, बड़ी आंत या फिर ग्रहणी। तो निम्नलिखित में से कृमि रूप परिसेकिका का कौन सा भाग होता है? आठ का सही ऑप्शन जो होगा वह होगा मेरे प्यारे बच्चों बड़ी आंत। क्या होती है?
बड़ी आंत होती है। जो बड़ी आंत होती है यह निम्नलिखित में से कृमि रूप परिसेकिका का भाग होती है। एक बात और पॉइंट में थोड़ा याद रखिएगा नोट में कि बड़ी आंत को ही कोलन भी कहते हैं। जो बड़ी आंत होती है इसे ही और क्या कहा जाता है, तो इसे कोलन भी कहा जाता है। तो वहां पे दे देगा कि कृमि रूपी परिसेकिका का भाग कौन सा होता है, कोलन, छोटी आंत, अग्नाशय या ग्रहणी। तो कोलन, कोलन को ही हम लोग बड़ी आंत, बड़ी आंत को ही कोलन कहते हैं। अगला प्रश्न है यहाँ पे, मनुष्य में दूध के दांतों की कुल कितनी संख्या होती है? जो मनुष्य होता है उसमें दूध के कुल दांतों की संख्या कितनी होती है? बीस, चौबीस या अट्ठाईस या बत्तीस। तो मनुष्य की, मनुष्य में दूध के दांतों की जो संख्या होती है वो कुल मिला के होती है बीस। बीस जो होते हैं दूध वाले दांत होते हैं जब आप पैदा होते हैं तभी से, ठीक है ना। चलिए दसवां प्रश्न यहाँ पे है, ग्रास नली द्वार पर लटकी हुई पत्ती के समान कार्टिलेजी रचना क्या कहलाती है? जो ग्रसनी द्वार होती है, जो ग्रसनी द्वार होती है आपकी, उस पर एक लटकी हुई पत्ती के समान क्या होती है, रचना होती है, और उसका नाम क्या है, कार्टिलेजी। वो क्या कहलाती है? तो वो कहलाती है एपिग्लोटिस कहलाती है। तो ग्रसनी द्वार पर जो लटकी हुई पत्ती के समान कार्टिलेजी रचना होती है उसको हम लोग क्या कहते हैं, एपिग्लोटिस कहते हैं। इसी का क्या नाम होता है, एपिग्लोटिस नाम होता है। ग्यारहवां प्रश्न है, यकृत निम्नलिखित में से क्या स्रावित करता है? जो यकृत होता है वो निम्नलिखित में से क्या स्रावित करता है? लार या फिर पित्तरस या सीरफ या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ये यकृत होता है वह क्या स्रावित करता है? तो वह आपका पित्तरस स्रावित करता है। जो यकृत होता है वो निम्नलिखित में से क्या स्रावित करता है? तो वह निम्नलिखित में से पित्तरस स्रावित करता है। पित्तरस कौन स्रावित करता है? यकृत स्रावित करता है। क्या स्रावित करता है? पित्तरस स्रावित करता है। अगला प्रश्न है बारहवां यहाँ पे क्या है, आहार नाल की पेशी संकुचन को क्या कहा जाता है? जो आहार नाल की पेशी संकुचन होता है उसको क्या कहते हैं? पाचन या क्रमाकुंचन या परिसंचरण या इनमें से कोई नहीं। तो आहार नाल की जो पेशी संकुचन होता है उसको हम लोग क्रमाकुंचन कहते हैं, क्रमाकुंचन कहा जाता है। तो क्रमाकुंचन किसको कहा जाता है? आहार नाल की पेशी संकुचन को कहा जाता है। क्या कहा जाता है? क्रमाकुंचन कहते हैं। तो क्रमाकुंचन याद रखना किसको कहते हैं? आहार नाल की पेशी संकुचन को कहा जाता है। क्या कहा जाता है? क्रमाकुंचन कहा जाता है।
तेरहवां प्रश्न है प्यारे बच्चों, प्रश्न क्या है यहाँ पे? निम्नलिखित में से विटामिन का कौन सा जोड़ा जल में घुलनशील होता है? निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन का ऐसा जोड़ा होता है जो कि जल में घुलनशील होता है? यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हुए हैं, जल्दी से इसका आंसर दीजिए। विटामिन ए तथा विटामिन बी, विटामिन बी तथा विटामिन सी, विटामिन सी तथा विटामिन के। ये क्या है? विटामिन के है। विटामिन डी तथा विटामिन बी। तो निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा जल में घुलनशील होता है? अगर ये प्रश्न की बात करें तो ये सन 2017 और सन 2018 में आपका प्यारे बच्चों बना हुआ प्रश्न है। सन 2017 और सन 2018 में ये आपका बना हुआ प्रश्न है। तो इसमें से कौन सा विटामिन का जोड़ा जल में घुलनशील होता है? तो जो विटामिन सी, जो विटामिन सी और विटामिन बी या फिर विटामिन जो बी और विटामिन सी होता है, यह एक ऐसा जोड़ा है जो कि जल में क्या होता है मेरे प्यारे बच्चों? घुलनशील होता है। जल में क्या होता है? घुलनशील होता है। ओके, तो विटामिन बी तथा विटामिन सी क्या होता है? एक ऐसा जोड़ा होता है जो कि जल में क्या होता है? घुलनशील होता है। तो हर एक चीज को आपको पॉइंट में अच्छे से कवर करना है। और बाकी आपका देखिए, हमारा काम है आपको पूरा का पूरा बताना। मैं आपको नाइन टू टेंथ यानी कि नौवीं से दसवीं और एलेवेंथ टू ट्वेल्थ यानी कि ग्यारहवीं से बारहवीं तक पढ़ाता हूँ। तो ये मैं चारों पढ़ाता हूँ, ठीक है ना। नाइन्थ और एलेवेंथ का पूरा मैं नोट्स प्रोवाइड कर देता हूँ और दसवीं बारहवीं का नोट्स के साथ आपको मेरे प्यारे बच्चों मैं क्वेश्चन आंसर और बोर्ड एग्जाम के संबंधित जो प्रश्न होते हैं उसको भी प्रोवाइड करते हैं, ठीक है ना। चलिए, तो ये बात समझ आई। तो जो विटामिन बी तथा विटामिन सी होता है एक ऐसा जोड़ा होता है जो जल में घुलनशील होता है। चलिए अगला यहाँ पे है, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत होता है? जो विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत कौन सा होता है? अंडा होता है, मछली होती है, गेहूं होता है या संतरा होता है। तो विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत क्या होता है मेरे प्यारे बच्चों? तो संतरा। जो संतरा होता है यह विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत माना जाता है। तो विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत क्या होता है? संतरा। संतरा क्या होता है? विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत होता है। ओके ना। तो विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत क्या होता है? संतरा होता है। अब यहाँ पे पंद्रहवां प्रश्न है। पंद्रहवां प्रश्न क्या है?
निम्नलिखित में से मनुष्य की लार में क्या पाया जाता है? जो मनुष्य की लार आपको पता होगा ना, जो मनुष्य होता है, मनुष्य, जानवर नहीं भैया, मनुष्य। मनुष्य दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन से मनुष्य होते हैं बताइए? एक मेल तथा दूसरा क्या होती है? फीमेल होती है। एक मेल होती है, दूसरी क्या होती है? फीमेल होती है। तो मनुष्य में से, मनुष्य में से, मनुष्य की लार में क्या पाया जाता है? सॉरी, मनुष्य में निम्नलिखित में से, सॉरी सही सही, अरे गलती हो गई यार, में से, तो मनुष्य निम्नलिखित में से मनुष्य की लार में क्या पाया जाता है? टायलिन, पेप्सिन, या फिर टायलिन पेप्सिन दोनों, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जो मनुष्य की लार होता है, मनुष्य की लार में क्या पाया जाता है? टायलिन पाई जाती है। मनुष्य में क्या पाया जाता है? तो मनुष्य की लार में टायलिन पाई जाती है। सोलहवां प्रश्न है, सोलहवां प्रश्न क्या है? मनुष्य के हृदय में कुल कक्षों की कितनी संख्या होती है? एक, दो, तीन या फिर चार। तो मनुष्य के हृदय में जो कुल चैम्बरों की संख्या होती है, कुल कक्षों की संख्या होती है, वह होती है चार। दायां निलय, बायां निलय, दायां आलिंद और बायां आलिंद। कितना देखिए, दायां कर दीजिए एक तरफ, एक तरफ क्या लिख दिए? बायां, बस ये तो क्या लिख दिए देखिए, एक यहाँ पे निलय, निलय, आलिंद, आलिंद, निलय, निलय और आलिंद। तो दायां निलय, दायां निलय, दायां आलिंद, बायां निलय, बायां आलिंद। याद हो गया। तो मनुष्य में कुल कक्षों की संख्या कितनी होती है? चार। कौन कौन सी? दायां निलय, दायां आलिंद, बायां निलय और बायां आलिंद। अगला यहाँ पे सत्रहवां, पल्मोनरी शिरा निम्नलिखित में से कहाँ खुलती है और रुधिर कहाँ से ले जाती है? तो जो पल्मोनरी शिरा होती है वह कहाँ से खुलती है और रुधिर को कहाँ से ले जाती है? दाएं, दाहिने आलिंद से, बाएं आलिंद से, या दाहिने निलय से, या फिर बाएं निलय से। तो जो पल्मोनरी शिरा होती है वो कहाँ खुलती है या, या रुधिर कहाँ से लाती है? तो वह लाती है बाएं आलिंद से। बाएं अलिंद से क्या होती है? वो लेके आती है, ठीक है ना। अगला प्रश्न है यहाँ पे, फेफड़ों से शुद्ध रक्त कहाँ से आता है? जो फेफड़ों से शुद्ध रक्त कहाँ से आता है? फेफड़ों में दाएं आलिंद से, बाएं आलिंद से, अलिंद या आलिंद, दाहिने निलय से या बाएं निलय से। तो फेफड़ों में शुद्ध रक्त जो आता है वो बाएं अलिंद से आता है। कहाँ से आता है? बाएं अलिंद से फेफड़ों में शुद्ध रक्त आता है। उन्नीसवां प्रश्न है, उन्नीसवां प्रश्न क्या है? शुद्ध रुधिर को शरीर के विभिन्न भागों में कौन सी ले जाती है? जो शुद्ध रुधिर होती है शुद्ध रुधिर को शरीर के विभिन्न भागों में कौन सी ले जाती है? सिराएं ले जाती है या महाशिरा ले जाती है या महाधमनी ले जाती है या फिर दाहिने निलय ले जाते हैं। तो शुद्ध रुधिर को शरीर के विभिन्न भागों में जो ले जाने का कार्य करती है वो निम्नलिखित में से कौन सा कार्य करती है? तो वो कार्य करती है महाधमनी। महाधमनी जो होती है यह शुद्ध रुधिर को शरीर के विभिन्न भागों में ले जाती है या पहुंचाती है। अगला प्रश्न है यहाँ पे, निम्नलिखित में से कौन सी शिरा है जिसमें शुद्ध रुधिर प्रवाहित होता है? इसमें से ऐसी कौन सी शिरा होती है जिसमें क्या प्रवाहित होता है? शुद्ध रुधिर प्रवाहित होता है। पल्मोनरी, ग्रीवा, पोर्टल शिला या पश्च महाशिरा। तो निम्नलिखित में से कौन सी शिरा जिसमें शुद्ध रुधिर प्रवाहित होता है? तो वह होती है पल्मोनरी शिरा। पल्मोनरी जो शिरा होती है इसमें शुद्ध रुधिर प्रवाहित होती है। अगला प्रश्न है इक्कीसवां प्रश्न क्या है? वो है निम्नलिखित में से रुधिर के कितने समूह होते हैं? रुधिर के समूह की संख्या कितनी होती है? छह समूह होते हैं या दो समूह होते हैं या चार समूह या आठ समूह। तो निम्नलिखित में से रुधिर के कितने समूह होते हैं? तो जो रुधिर के समूहों की संख्या होती है प्यारे बच्चों वो कितनी होती है? वह होती है कुल चार समूह होते हैं। रुधिर के कितने समूह होते हैं? तो रुधिर के कुल चार समूह होते हैं। अगला प्रश्न है बाईसवां, निम्न में से जाइलम पादप में उत्तरदायी होता है। जो जाइलम पादप में क्या उत्तरदायी होता है? जल का वहन, भोजन का वहन, अमीनो अम्ल का वहन, ऑक्सीजन का वहन। तो निम्न में से जो जाइलम पादप में उत्तरदायी होता है वह कौन सा होता है? तो जो पादप में जाइलम उत्तरदायी होता है वह आपका होता है इसमें से जल का वहन। क्या होता है? जल का वहन सही ऑप्शन हो जाएगा। चलिए फिर यहाँ पे देखिए, यहाँ पे थोड़ा सा नंबर मिस्टेक हो गया, चलिए उसको समझ लीजिएगा। फिर से बाईसवां शुरू हो गया, थोड़ा नंबर यहाँ पे मिस्टेक हो गया, कुल इसमें इकतीस है लेकिन तीस ही कोई बात नहीं। चलिए, मनुष्य में दुग्ध ग्रंथि अर्थात स्तन ग्रंथि रूपांतरित रचना क्या है? जो मनुष्य में दुग्ध ग्रंथि अर्थात स्तन जो ग्रंथि होती है उसकी रूपांतरित कौन सी होती है? श्वेत ग्रंथि, लार ग्रंथि, तेल ग्रंथि या फिर कोई नहीं। तो होती है मेरे प्यारे बच्चों तेल ग्रंथि।
तीसवा प्रश्न है, गर्मियों के मौसम में किस कारण की वजह से पौधा मुरझा जाता है? जो गर्मियों का जब मौसम होता है, ऐसा कौन सा रीजन होता है जो पौधे होते क्या हो जाते हैं, मुरझा जाते हैं? वाष्पोत्सर्जन की कमी कारण, वाष्प उत्सर्जन की अधिकता कारण, प्रकाश संश्लेषण की अधिकता कारण या प्रकाश संश्लेषण की कमी कारण। तो वाष्प, जो वाष्प होता है उसका उत्सर्जन बहुत ज्यादा होता है, इसलिए जो पौधा होता है क्या होता है, गर्मियों के मौसम में मुरझा जाता है, क्योंकि उसमें से जो वाष्प है निकल जाएगा, जो जल है वाष्प के रूप में निकल जाएगा ना, टेम्परेचर बढ़ेगा तो जाहिर सी बात है वो मुरझा जाएगा तुरंत। अगला प्रश्न है यहाँ पे, प्रश्न क्या है चौबीसवां, पादपों में जाइलम का मुख्य कार्य क्या होता है? जो पादपों में जाइलम का मुख्य कार्य क्या होता है या पादप में जाइलम का मुख्य कार्य क्या होता है? पदार्थ का संवहन, जल संवहन, भोजन का संवहन या फिर अमीनो अम्ल का संवहन। तो जो पादपों में जाइलम का कार्य होता है वो सिर्फ एक ही होता है, जल का संवहन। जल का संवहन ही करना पादपों में जाइलम का कार्य होता है। अगला प्रश्न है पच्चीसवां, पित्त रस का स्राव कहाँ होता है? जो पित्त रस होता है उसका स्राव कहाँ होता है? पित्ताशय में, यकृत में, आमाशय में, इनमें से कोई नहीं। तो जो पित्त रस का स्राव होता है वह आपका होता है यकृत में। यकृत में क्या होता है? पित्त रस का स्राव होता है। छब्बीसवां प्रश्न है, जल्दी से दीजिएगा आंसर दीजिए। कोशिकी, कोशिकीय प्रक्रम में ऊर्जा की मुद्रा क्या है? जो कोशिकीय प्रक्रम होते हैं उसमें ऊर्जा का प्रक्रम क्या होता है? माइटोकॉन्ड्रिया, एटीपी, ग्लूकोज या फिर पायरूट। तो वह होता है आपका एटीपी। जो कोशिकीय प्रक्रम में ऊर्जा का की मुद्रा होती है वो क्या होती है? एटीपी होती है। सत्ताईसवां प्रश्न है, केवल जल में घुलनशील होता है। केवल जल में घुलनशील क्या होता है? इसके पहले विटामिन बी और सी था, अब देखिए यहाँ पे क्या है, vitamin A, vitamin D, vitamin K या फिर विटामिन डी सी। तो सही ऑप्शन आपको पता होगा विटामिन सी, क्योंकि विटामिन बी और सी जो होता है यह जल में घुलनशील होता है। 28 प्रश्न है यहाँ पे, पित्त रस का स्राव कहाँ होता है? आपको पता होगा यकृत में ही होता है। जो पित्त रस का स्राव होता है वो हमारा क्या होता है? यकृत में ही होता है। जैली किससे संबंधित है? रसारोहण से संबंधित जैली होती है। द्वार कोशिका कहाँ पाई जाती है? तो रंध्रों में जो होती है उसमें द्वार कोशिका पाई जाती है। तो यहाँ पे जो तीस है, यानी तीस और एक एक्स्ट्रा है ना, यानी कुल मिला के प्यारे बच्चों यहाँ पे हम लोग इकतीस महत्वपूर्ण प्रश्न देखे हैं। ये किससे है? जैव प्रक्रम लाइफ प्रोसेस से, क्लास टेंथ जीव विज्ञान बायोलॉजी का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, क्लास टेंथ साइंस का, तो इसको आप जरूर पढ़ के जाएंगे। अगर आपको ऐसी वीडियो चाहिए तो चैनल को प्लीज subscribe करिए, वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और इसका जो Pdf है वो हमारे Telegram channel SKM study पर मिल जाएगा, जाके वहां से आप पढ़ सकते हैं, एमसीक्यू कर सकते हैं और यहाँ पर आपको उत्तर मिल जाएगा इसका। ओके दोस्तों, thank you, जय हिंद।